नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Buddha classes official पर। आज का इस वीडियो में हम लोग नाखून क्यों बढ़ते हैं, जो कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा लिखा गया है, इसके प्रश्न को डिस्कस करेंगे। ये सभी प्रश्न बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म कब हुआ? ऑप्शन ए है 1905 ईस्वी में, ऑप्शन बी है 1907 ईस्वी में, ऑप्शन सी है 1909 ईस्वी में और ऑप्शन डी है 1911 ईस्वी में। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म हुआ है 1907 ईस्वी में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1907 ईस्वी में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दो का। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म कहाँ हुआ? आपको बताना है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म कहाँ हुआ। ऑप्शन ए है समस्तीपुर बिहार, ऑप्शन बी है छपरा बिहार, ऑप्शन सी है बलिया उत्तर प्रदेश और ऑप्शन डी है इलाहाबाद उत्तर प्रदेश। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बलिया उत्तर प्रदेश। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म हुआ है बलिया उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं तीन का। कौन मनुष्य का आदर्श नहीं बन सकती? ऑप्शन ए है शेरनी, ऑप्शन बी बंदरिया, ऑप्शन सी है भालू और ऑप्शन डी है हाथी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बंदरिया मनुष्य का आदर्श नहीं बन सकती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं चार का। देवताओं का राजा किन्हें संबोधित किया जाता है? किन्हें देवताओं का राजा कहा जाता है? इसका ऑप्शन है महादेव, ऑप्शन बी है विष्णु और ऑप्शन सी है इंद्र और ऑप्शन डी है ब्रह्मा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इंद्र। इंद्र को देवताओं का राजा कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं पाँच का। नख किसका प्रतीक है? यानी नाखून किसका प्रतीक है आपको बताना है। ऑप्शन ए मानवता, ऑप्शन बी है पशुता और ऑप्शन सी है दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो नख जो है पशुता का प्रतीक है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं छः का। पृथ्वीराज रासो किन का संपादन है? ऑप्शन ए है हजारी प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन बी है मैक्स मूलर और ऑप्शन सी है सुमित्रा नंदन पंत और ऑप्शन डी है नलिन विलोचन शर्मा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पृथ्वीराज रासो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का संपादन है। छः का राइट आंसर है ऑप्शन ए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं सात का। कौन छोटे नखों को पसंद करते थे? कौन छोटे नखों को पसंद करते थे? ऑप्शन है दक्षिणात्य, ऑप्शन बी है पौर्वात्य, ऑप्शन सी है मालव और ऑप्शन डी है मध्य देशीय। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए दक्षिणात्य। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आठ का। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कब पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किए गए?
ऑप्शन ए है उन्नीस सौ तिरपन, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ सत्तावन, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ उनसठ और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ इकसठ। इसका राइट आंसर है आठ का ऑप्शन बी उन्नीस उन्नीस सौ सत्तावन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं नौ का। अशोक के फूल किसकी रचना है? ऑप्शन ए है दिनकर, ऑप्शन बी है सुमित्रा नंदन पंत, ऑप्शन सी है हजारी प्रसाद द्विवेदी और ऑप्शन डी है गुणाकर मुले। इसका राइट आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। नौ के आंसर ऑप्शन सी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दस का। हजारी प्रसाद द्विवेदी की मृत्यु कब और कहाँ हुई? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ उनासी दिल्ली में, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ सत्तावन अजमेर और ऑप्शन सी है उन्नीस सौ नवासी उत्तर प्रदेश और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ चौरानवे कानपुर। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनासी दिल्ली में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं ग्यारह का। नाखून क्यों बढ़ते हैं के निबंधकार कौन है? आपको बताना है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, इसका लेखक कौन है। तो इसका ऑप्शन है गुलाब राय, ऑप्शन बी है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी और ऑप्शन सी है प्रताप नारायण मिश्र और ऑप्शन डी है शांति प्रिय द्विवेदी। इसका इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं बारह का। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने साहित्य की किस विद्या में लेखन नहीं किया है? ऑप्शन ए है आलोचना, ऑप्शन बी है उपन्यास और ऑप्शन सी है कहानी और ऑप्शन डी है निबंध। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कहानी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं तेरह का। कौन सी रचना हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की नहीं है? ऑप्शन ए है अशोक के फूल, ऑप्शन बी है हिंदी साहित्य का आदिकाल, ऑप्शन सी है माटी की मूर्तें और ऑप्शन डी है बाणभट्ट की आत्मकथा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी माटी की मूर्तें। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं चौदह का। द्विवेदी जी ने निर्लज्ज अपराधी किसे कहा है? ऑप्शन ए है नाखून को, ऑप्शन बी है चोर को और ऑप्शन सी है डाकू को और ऑप्शन डी है बदमाश को। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए नाखून को। द्विवेदी जी ने नाखून को निर्लज्ज अपराधी कहा है। चल अगला प्रश्न देखते हैं पाँच का। कामसूत्र किसकी रचना है? ऑप्शन ए है पतंजलि की और ऑप्शन बी है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की और ऑप्शन सी है वात्स्यायन की और ऑप्शन डी है रामानुजा रामानुजाचार्य की। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी वात्स्यायन की। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं सोलह का।
सिक्कत का अर्थ होता है, आपको बताना है कि सिक्कत का अर्थ क्या होता है। ऑप्शन ए साबुन, ऑप्शन बी है महावर और ऑप्शन सी है दर्पण और ऑप्शन डी है मोम। तो शिखत का अर्थ होता है मोम। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं सत्रह का, महाभारत क्या है? आपको बताना है महाभारत क्या है। ऑप्शन ए है उपन्यास और ऑप्शन बी है कहानी और ऑप्शन सी है शास्त्र और ऑप्शन डी है पुराण। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी पुराण। महाभारत एक पुराण है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं अठारह का, किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे? ऑप्शन ए है गौड़ देश और ऑप्शन बी है कैकेय और ऑप्शन सी है वालिक और ऑप्शन डी है गंधार। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए गौड़ देश। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं उन्नीस का, हिरोशिमा कहाँ अवस्थित है? इसका ऑप्शन है चीन में, ऑप्शन बी है जर्मनी में, ऑप्शन सी है जापान में और ऑप्शन डी है सॉरी ऑप्शन सी है नेपाल में और ऑप्शन डी है जापान में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी जापान में। हिरोशिमा जापान में है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं बीस का, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार पद्म भूषण सम्मान मिला? ऑप्शन ए है अशोक के फूल, ऑप्शन बी आलोक पर्व और ऑप्शन सी है कल्पलता और ऑप्शन डी है बाण भट्ट की आत्मकथा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी आलोक पर्व।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है। अगर हेल्पफुल लगा है तो लाइक शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.